हेलो फ्रेंड्स, रेसिपीज़ हेवन में आपका स्वागत है। आज मैं बनाऊँगी आलू मटर की सब्ज़ी। सभी को बहुत पसंद आती है। घर में इसे अक्सर बनाते रहते हैं, बहुत आसानी से बन जाती है। तो आइए आलू मटर की सब्ज़ी बनाना शुरू करते हैं। आलू मटर की सब्ज़ी बनाने के लिए सबसे पहले कढ़ाई में दो बड़े चम्मच सरसों का तेल डालकर गरम करेंगे। तेल गरम हो गया है। अब इसमें आधा छोटा चम्मच जीरा डाल देंगे। मैंने पहले से दो तीन आलू काट कर धो लिया था, अब इसे डाल देंगे। इसे चलाते हुए चार से पाँच मिनट तक फ्राई करेंगे और गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे। आलू अच्छी तरह से फ्राई हो गया है। अब इसमें एक चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट डाल देंगे, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक चम्मच गरम मसाला डालकर एक मिनट तक भूनेंगे। मसाला भुन गया है। अब इसमें दो टमाटर कटा हुआ डाल देंगे, स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और टमाटर को दो मिनट तक पकाएँगे जिससे टमाटर थोड़ा सॉफ्ट हो जाए। टमाटर थोड़ा सॉफ्ट हो गया है। अब इसमें आधा कप हरा मटर डालेंगे और इसे मिलाएँगे। इसमें दो से तीन कप पानी डाल देंगे और एक बार चला लेंगे। इसका फ्लेम मीडियम रखेंगे और इसे तीन चार मिनट के लिए कवर कर देंगे। अब ढक्कन को हटाएँगे, देखेंगे सब्ज़ी अच्छी तरह से पक गई है। अब इसमें बारीक कटा हुआ हरी धनिया डालकर मिलाएँगे और गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। बहुत ही टेस्टी आलू मटर की सब्ज़ी बनकर तैयार है। आप इसे चावल, रोटी, पराठा किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हैं। अगर आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें।